कई दिनों से खाने पीने की चीजों में मिलावट की खबरे सामने आ रही थी। इस बीच हाल ही में अब उत्तर प्रदेश के सीम योगी आदित्यनाथ ने बड़ा फैसला सुनाया। ये आदेश दिया की सभी ढाबों, रेस्टरेंट्स और होटलों के बाहर उनके ओनर का नाम लिखना जरूरी है। इसी कड़ी में बाबा बैद्यनाथ धाम, जारखंड के देवघर की जनता क्या कहती है। हम आपको इस वीडियो में दिखाने वाले हैं। क्या वहां भी ऐसे नियमों की जरूरत है। दुकानदारों और भक्तों का इस बारे में क्या कहना है। आए जानते हैं। तो दरसल सबसे पहले ये मामला सामने आया जब आंध्रप्रदेश के तिरुपती मंदर के प्रसाद में मास होने का दावा किया गया। धीरे धीरे सोशल मीडिया पर भी कई ऐसे वीडियो वाइरल हुए जिसमें स्टॉल या धाबों पर बन रहे खाने पर थुका जा रहा था। हाल इतने ख्राब हैं कि जूस में पेशाब मिला कर लोगों को सर्फ किया गया। इस बीच यूपी में अब सभी धाबों, रेस्टरेंस और होटलों के बाहर उनके ओनर का नाम लिखना जरूरी कर दिया गया। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनात का नया आदेश धार्मिक स्थलों को बदल देगा। जब श्रद्धालू पूजा करने आते हैं, तो उन्हें मिलावटी खाने का डर बना रहता है। ऐसे में आप इस बारे में क्या सूचते हैं। CM योगी का ये आदेश उन लोगों के लिए हैं, जो गंदा खाना परोस रहे हैं। अगर आप इस नए नियम का समर्थन करते हैं, या मानते हैं कि इससे कोई समस्या हो सकती हैं, तो अपनी राय हमसे कमेंट सेक्षन में साजा करें। और ऐसी ही खबरों के लिए देखते रहे लोकल एटीम। जरूरी है, क्योंकि धार्मिक स्तल जो सद्धालू आते हैं, वो काफी अपने भावनाओं के साथ आते हैं। तो होता क्या है कि अब किसी प्रकार से उनके भावनाओं को ठेश ना पहुंचे, इस बात की जो जिम्यदारी है, वो हमें भी लेनी चाहिए। धर्म के नाम पर जूस में क्या-क्याब दे रहा है, तो हम लोग का धर्म भरनाष्ट नहीं हो, इसलिए नेम प्लेट और लगाना एक दम जरूरी है, ऐसा अगर कोई करता है, तो उस पर कली से कली कारवाई होना चाहिए। अगर आप अपनी बहचान नहीं बता सकते हैं, तो आप क्या बता सकते हैं, आपको अपनी बहचान बताने में दिक्कत है, तो फिर अपके अंदर खोट है ना, आपकी नियत में खोट है। कोई अमांडन है, कोई श्विक है, कोई शिए, कोई ब्रहह्मन है, तो उनको जानकरी होना चाहिए। यसे हम ब्रहहहन है, ये मुसलिम है, मान लिजे। आपरे मिण पुरा काहिए।